हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GSR study में। दोस्तों, थंबनेल देखकर आपको मालूम चल गया होगा कि आज के वीडियो का टॉपिक क्या होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे राज्यसभा चुनाव जो 19 जून 2020 को हुए थे। दोस्तों, जैसा कि हमको पता था कि जो राज्यसभा सदस्य हैं वो प्रत्येक दो वर्ष में उनको एक तिहाई सदस्य जो हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी जो 245 संख्या है राज्यसभा सदस्यों की, उसका एक तिहाई सदस्य जो हैं वो प्रत्येक दो वर्ष में अपना पद छोड़ देते हैं। ठीक है, उन पर चुनाव होना था, 19 जून 2020 को हुआ है जो चुनाव। एक्चुअली में ये मार्च महीने में, मार्च 2020 में ही उन पर चुनाव होना था, इन सारे पदों पर, जो इकसठ पदों पर चुनाव होना था दोस्तों। ठीक है, टोटल तो लेकिन कोरोना महामारी की वजह से जो है संसद नहीं बैठा बैठी, वहाँ पर सत्र नहीं चले संसद के, तो कुछ सदस्य जो हैं वो मार्च में ही निर्विरोध उनको चुन लिया गया था। कुछ सीटें बची हुई थी जिन पे 19 जून 2020 को चुनाव हुआ। उसी चुनाव से संबंधित संपूर्ण जानकारी लेकर हम आज के वीडियो में आए हैं। चलिए चलते हैं अपनी फैक्ट्स की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने बात की अभी कि द्विवार्षिक चुनाव के तहत टोटल इकसठ सीटों पर चुनाव होना था दोस्तों। ठीक है, राज्यसभा की कुल मिलाकर इकसठ सीटों पर चुनाव होना था, जिसमें से बयालीस सीटों पर सदस्य निर्विरोध चुने गए हैं, यानी उनके खिलाफ किसी और सदस्य ने खड़ा नहीं, खड़े नहीं हुए कोई और सदस्य, उनको सीधे सीधे चुन लिया गया है। जबकि 19 सीटों पर चुनाव हुए हैं 19 जून 2020 को। ठीक है दोस्तों, कितने सीटों पर चुनाव हुए हैं? 19 सीटों पर चुनाव हुए हैं। ठीक है, और 42 सीटें जो थी उन पर जो सदस्य चुने गए हैं वो निर्विरोध चुने चुन लिए गए हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, जिन 19 सीटों पर चुनाव हुए उनमें से 8 सीटें बीजेपी ने और 4 सीटें कांग्रेस ने जीती हैं। दोस्तों, कितनी सीटें जीती बीजेपी ने? तो जिन 19 सीटों पर चुनाव हुए हैं 19 जून 2020 में, उसमें से 8 सीटें बीजेपी ने जीती हैं और 4 सीटों पर कांग्रेस ने जीत हासिल की है। तो दोस्तों, उच्च सदन जो कि राज्यसभा है उसमें पहली बार ऐसा हो रहा है कि एनडीए जो दल है, यानी बीजेपी और उसके सहयोगी दल जो हैं, उनकी सदस्य संख्या 100 के ऊपर पहुंच गई है। टोटल 101 सदस्य हो गए हैं राज्यसभा में। ऐसा अब तक कभी नहीं हुआ। ये पहली बार ऐसा है कि एनडीए जो दल है, जो सत्तारूढ़ पार्टी है, पार्टी है एनडीए इस समय प्रेजेंट टाइम पर, वो 101 सीटें लेकर सर्वाधिक बड़ा दल बन गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निर्विरोध चुने गए बयालीस सदस्यों में से सैंतीस सदस्य ऐसे हैं जिनको मार्च 2020 में ही चुन लिया गया था। दोस्तों, ये चुनाव जैसा कि हम लोगों ने बात की थी अभी कि मार्च 2020 में होने थे, लेकिन कोरोना का महामारी की वजह से ऐसा नहीं हो पाया। तो जिन सदस्यों को मार्च में चुन लिया गया था निर्विरोध तरीके से, तो वो कितने सदस्य हैं?
सैंतीस सदस्य ऐसे हैं जिनको मार्च 2020 में ही चुन लिया गया था। ये भी जो संख्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में कि कितने सदस्य मार्च में चुने गए थे। तो दोस्तों आपको याद रखना है सैंतीस सदस्यों को मार्च 2020 में चुन लिया गया था। बाकी सीटें जो बची थी तो वो उन पे जो है 19 जून 2020 को चुनाव होना था दोस्तों। और बाकी कितनी सीटें बची थी दोस्तों? 24 सीटें बची थी बाकी। तो देखो सैंतीस चुन लिए गए मार्च में और 24 पे सीटें बची थी, क्योंकि टोटल इकसठ सीटों पर चुनाव होना था। तो सैंतीस चुने गए मार्च में निर्विरोध और बची थी चौबीस सीटें जिन पे जून 2020 में फैसला हुआ। तो कब? 19 जून 2020 को चुनाव होना था, जिसमें से फिर जो है 24 सदस्य बचे थे जो, उसमें से भी पाँच सदस्य जून 2020 में निर्विरोध चुन लिए गए। यानी सैंतीस तो ऑलरेडी चुने ही जा चुके थे मार्च में, और उसके बाद 19 जून 2020 को पाँच सदस्य और ऐसे थे जिनको निर्विरोध चुना गया। उनमें से जो पाँच सदस्य निर्विरोध चुने गए थे उनमें से चार सदस्य कर्नाटक के थे और एक जो सदस्य था वो अरुणाचल प्रदेश से था। यानी चार सदस्य कर्नाटक से निर्विरोध चुने गए और एक सदस्य अरुणाचल प्रदेश से चुना गया है निर्विरोध दोस्तों। यानी पाँच सदस्य फिर चुन लिए गए, यानी सैंतीस और पाँच बयालीस सदस्य। जैसा कि हम लोगों ने बात की थी कि निर्विरोध चुने गए बयालीस सदस्य, यानी बयालीस सदस्यों को निर्विरोध चुना गया है। ठीक है, अगला स्लाइड देखते हैं। जिन सीटों पर जून 2020 में निर्विरोध चुनाव हुआ उनका विवरण निम्न प्रकार है। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने बात की थी कि चार सीटें कर्नाटक से जीती हैं, ठीक है, निर्विरोध चुनाव हुआ कर्नाटक की सीटों पर, चार सीटों पर, और एक सीट अरुणाचल प्रदेश की है, उस पर भी निर्विरोध चुनाव हुआ है। तो वहाँ पर यही बात पॉइंट है कि अरुणाचल प्रदेश जो है वहाँ पर एक ही सीट है दोस्तों, ठीक है, और उस पर चुनाव किसका हुआ है? नाबाम रेबिया, ये बीजेपी के सदस्य हैं, बीजेपी की तरफ से उन्होंने पर्चा दाखिल किया था राज्यसभा में। तो नाबाम रेबिया जो हैं वो बीजेपी की तरफ से राज्यसभा में पहुंच गए हैं, निर्विरोध इनका चुनाव किया गया है, इनके खिलाफ कोई नहीं खड़ा हुआ था, ठीक है। तो ये कहाँ से सदस्य हैं? अरुणाचल प्रदेश के। दोस्तों अब ये जो नाम है ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गए हैं आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बीओ का एग्जाम आ रहा है, बीएड की प्रवेश परीक्षा है उनतीस जुलाई को डिक्लेयर हो चुकी है। तो इन सभी चुनाव, इन सभी नामों को अच्छे से याद कर लीजिएगा जो अब ये उन्नीस नाम हम बताएंगे। तो अरुणाचल प्रदेश से किसको बनाया गया है सदस्य? नाबाम रेबिया जो है वो चुने गए हैं, बीजेपी के हैं। कर्नाटक में चार सीटों पर निर्विरोध चुनाव हुआ, तो उसमें कौन कौन ज्वाइन किया है जिसने राज्यसभा को? इरन्ना कडाडी, ये बीजेपी के हैं। अशोक गस्ती, ये भी बीजेपी से चुने गए हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे, ये कांग्रेस के हैं दोस्तों, ठीक है। और एच डी देवेगौड़ा, ये जनता दल सेकुलर यानी जेडीएस से हैं। तो ये चार सदस्य चुने गए हैं कर्नाटक से निर्विरोध और नबाम रेबिया अरुणाचल प्रदेश से, ठीक है। अगला देखते हैं।
जिन 19 सीटों पर चुनाव हुआ उनका विवरण निम्न है। तो दोस्तों 24 सीटों का फैसला हुआ था, जिसमें से पाँच निर्विरोध हम लोगों ने पढ़ लिए हैं। अब बात करते हैं 19 सीटें वो जिन पे चुनाव हुआ, यानी जिन पे सदस्य निर्विरोध नहीं चुने गए हैं, उनके लिए फाइट हुई है, ठीक है, उन उन्नीस सीटों के लिए। तो उसमें से पहली है मेघालय। मेघालय की एक सीट पर चुनाव हुआ, उस पर जीते हैं डॉक्टर डब्ल्यू आर खरखुली, ठीक है, खरलुखी, सॉरी दोस्तों, डॉक्टर डब्ल्यू आर खरलुखी, ये एनपीपी पार्टी से हैं, मेघालय से उन्होंने जीत हासिल की है, ठीक है। मिजोरम, मिजोरम अगला आता है, तो मिजोरम से जीते हैं के वन ललवेना, एम एन एफ से हैं ये, ठीक है, के वन ललवेना एम एन एफ से हैं ये, ठीक है, इन्होंने मिजोरम से जीत हासिल की है। मणिपुर, मणिपुर से लिशेम्बा सनाजाओबा, ये बीजेपी के हैं दोस्तों, ठीक है, मणिपुर से लिशेम्बा सनाजाओबा ये बीजेपी पार्टी के हैं। तो ये तीनों जो हैं इन पे चुनाव द्वारा जीते हैं दोस्तों, ठीक है। अगली साइड देखते हैं। अब बात करते हैं गुजरात। गुजरात की भी चार सीटों के लिए चुनाव हुआ दोस्तों, ठीक है। तो गुजरात की जो सीटें थी उसके लिए कौन कौन चुने गए हैं? अभय भारद्वाज बीजेपी से, रमीलाबेन बारा बीजेपी से, नरहरि अमीन बीजेपी से। ये तीन कैंडिडेट जो थे वो बीजेपी के थे जिन्होंने चुनाव जीता है गुजरात की तरफ से, ठीक है। और एक शख्स जो है, एक सीट पर कांग्रेस की जीत हुई है गुजरात में, जिस वहाँ कौन जीता है कांग्रेस से? शक्ति सिंह गोहिल, ये कांग्रेस से जीते हैं दोस्तों, ठीक है। तो गुजरात की चार सीटों में से तीन सीटें बीजेपी को मिली हैं और एक सीट कांग्रेस ने जीती है। अगला स्लाइड देखते हैं। आंध्र प्रदेश, दोस्तों आंध्र प्रदेश की भी चार सीटों पर चुनाव हुआ, जिसमें से सारी की सारी सीटें वाई एस आर कांग्रेस ने जीती हैं दोस्तों। किसने जीती हैं? वाई एस आर कांग्रेस ने आंध्र प्रदेश की चारों सीटों पर कब्जा जमाया है। और कौन कौन जीते हैं वहाँ से? तो पिल्ली सुभाष चंद्र बोस, मोपी देवी वेंकट रामा रमणा राव, अला अयोध्या रामी रेड्डी, परिमल नटवानी, ये चारों जो हैं वाई एस आर कांग्रेस के संबंधित हैं और इन्होंने आंध्र प्रदेश की चारों सीटों पर कब्जा जमाया है दोस्तों। अगला देखते हैं, अगला राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की तीन सीटों पर चुनाव हुआ दोस्तों, ठीक है, राज्यसभा के लिए। तो उसमें दो सीटें जीती हैं बीजेपी ने और एक सीट जीती है कांग्रेस ने। पहले कांग्रेस में रहने वाले ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं प्रेजेंट टाइम पर बीजेपी के सदस्य हैं और उन्होंने बीजेपी की तरफ से ही जो है राज्यसभा का सदस्य सदस्यता जीत ली है दोस्तों मध्य प्रदेश से। किसने जीती है? ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी की तरफ से, सुमेर सिंह सोलंकी जो बीजेपी के हैं और दिग्विजय सिंह कांग्रेस की तरफ से, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं।
राजस्थान जो राज्य है वहाँ के तीन सीटों के लिए चुनाव हुआ दोस्तों, ठीक है। राजस्थान की तीन सीटों के लिए चुनाव हुआ, उसमें से एक सीट गई है बीजेपी के खाते में और दो सीटें गई हैं कांग्रेस के खाते में दोस्तों, ठीक है। तो राजेंद्र गहलोत जो हैं वो बीजेपी के सदस्य बन गए हैं राज्यसभा में, ठीक है, बीजेपी की तरफ से राजस्थान की सीट पे, ठीक है। और कांग्रेस से कौन कौन जीता है राजस्थान में? केसी वेणुगोपाल और नीरज डांगी, ये दोनों जो हैं वो कांग्रेस से जीते हैं। अब बात करते हैं झारखंड की। झारखंड की भी दो सीटों पर चुनाव हुआ दोस्तों, ठीक है। उसमें कौन कौन जीते हैं? शिबू सोरेन जो हैं, झार जे एम एम यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है पार्टी है उसके मुखिया हैं ये शिबू सोरेन, ये राज्यसभा पहुंच चुके हैं झारखंड की सीट से, ठीक है। उसके अलावा दीपक प्रकाश जो हैं वो बीजेपी के हैं, वो भी झारखंड से ही राज्यसभा पहुंचे हैं दोस्तों। तो ये टोटल 19 सीटें थी जिन पे हम लोगों ने बात की, जिस पे चुनाव हुए, ठीक है। तो ये सारे जो हैं, चाहे वो पांच निर्विरोध हों जो 19 जून को चुने गए हैं, या ये 19 सदस्य जो चुनाव के द्वारा पहुंचे हैं राज्यसभा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। <clears throat> इसके अलावा जैसा कि हमने बात की थी दोस्तों कि टोटल इकसठ सीटों पर चुनाव होना था। कितनी सीटों पर चुनाव होना था? इकसठ सीटों पे। तो हम लोगों ने यहाँ पर केवल 24 सीटों पे ही डिस्कशन किया है, जिसका चुनाव 19 जून 2020 को किया गया है, यानी पांच निर्विरोध, ठीक है, पांच निर्विरोध सीटें और 19 सीटें जिन पे चुनाव हुआ है दोस्तों, ठीक है, उन पे ही डिस्कशन किया है हमने आज की वीडियो में। बाकी कितनी बची हैं? सैंतीस सीटें। अगर आपको इन सैंतीस सीटों के बारे में जानकारी चाहिए हो दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों, उसके भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी जाएगी कि कौन से सैंतीस सदस्य और हैं जो मार्च 2020 में जिनको निर्विरोध चुन लिया गया था पहले से ही। अगर आपको इनके बारे में भी जानकारी करनी हो दोस्तों, इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उस पर भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो मिलते हैं, आशा है आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा, हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो थैंक यू फ्रेंड्स।